हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। बीएचयू में जो बच्चे पीजी, एमए या एमएससी या एमकॉम जिस भी कोर्स का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए एक अच्छी खबर भी है और एक बुरी खबर भी है। दोनों हम समझाएंगे आपको एडमिशन पे क्यों तलवार लटकी हुई है। बहुत ही ज़रूरी है आपको ये बात समझना कि एक्चुअली चल क्या रहा है। ये समझिए कि पोस्ट ग्रेजुएट, अ, एंट्रेंस टेस्ट जो होता है या फिर उसका आप कहें एडमिशन जो होता है वो डिपार्टमेंट में होता है। वो फैकल्टी वाइज तो होता ही है, लेकिन उसमें एक स्पेसिफिक बात क्या है, वो डिपार्टमेंट वाइज होता है। मतलब अगर History का है तो History डिपार्टमेंट में होगा, है ना, उसके लोग करेंगे, तो उसमें थोड़ी अथॉरिटी आपकी बढ़ जाती है। In the sense common people, layman people की बात करें तो उनकी पावर थोड़ी सी बड़ी होती है। यूजी के बच्चे, यूजी में बहुत बच्चे होते हैं, पीजी में बच्चों की संख्या कम हो जाती है, मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन में किसी भी कोर्स की हो तो जाहिर सी बात है उन पे भी जो ये, अ, काउंसलिंग का प्रोसेस कंप्लीट कर रहे हैं उन पे भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है। जब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी उन पे ज़्यादा है तो वो फिर आपका ध्यान रखेंगे। और वही यहाँ पे हो रहा है। एनटीए का डेटा मिसमैच बहुत लोगों का है, आप देख सकते हो पूरा एक लिस्ट है, इसका हम Telegram में आपको भेज देंगे, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। इसमें बहुत सारा डेटा मिसमैच है एनटीए ने जो भेजा है वो। प्लस दूसरी जो है इसमें दिक्कत वाली बात ये हो गई है कि list of PG candidates, uh, preference not filled, बहुत लोगों ने प्रेफरेंस ही नहीं फिल किया है। तो उन लोगों के लिए अगर आप इस पे अभी ध्यान नहीं दोगे, बहुत लोग LLB, DU LLB या और एग्जाम्स के चक्कर में पड़े हुए, ठीक है, कोई बुरी बात नहीं है उसके चक्कर में पड़ना, लेकिन आप अब अगर अभी इसको ध्यान नहीं दोगे, ये इतनी बड़ी लिस्ट है, अ, 20-30 पेजेस की लिस्ट है, आप अभी ध्यान नहीं दोगे तो फिर नाम अगर निकल जाएगा, आज लास्ट डेट है, ये भी चीज़ है। देखो 3000 बच्चों का ये हाल है, 3000 बच्चों के गड़बड़ है, आप सोचो फिर क्या होगा आपका। आपने उल्टी सीधे इन्फॉर्मेशन भर दी है, आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो नहीं भरा है, तो ये बीएचयू मौका दे रहा है, यही बड़ी बात है, तो नहीं करोगे नहीं होगा। दूसरी चीज है, अगर शेड्यूल की बात करें तो सारे शेड्यूल आगे बढ़े हैं। कैलेंडर अगर हम देखें तो सबके शेड्यूल, मतलब अभी ये 23 तारीख तक करेक्शन होगा, फिर इसको चेक किया जाएगा 2-4 दिनों के बाद, ये सितंबर तक आपका जाना तय है। तो फिर आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि अप टू डेट रहें, टाइम पे रहें, अवेलेबल रहें, तभी ये हो पाएगा। हम आपको लगातार अपडेट देते रहेंगे। Thank you so much.